अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप लोग? बहुत ही बेसब्री के साथ मैं आपसे ये वीडियो शेयर कर रहा हूं और ये अपडेट शेयर कर रहा हूं कि saudi arab ने इंटरनेशनल फ्लाइट्स ओपन कर दी है, लेकिन ये फ्लाइट्स दो सिस्टम से खोला जाएगा, जो कि आपको पहली जो कि पहला सिस्टम ये है कि 15 सितंबर मतलब कि मंगलवार, ये जो आने वाला है 15 सितंबर से एक सिस्टम खुलेगा और दूसरा सिस्टम आपको नया साल मतलब 1 जनवरी से पूरा ट्रैवल ओपनिंग हो जाएगा। मगर इसमें आपको मैं पूरी बात अच्छे से बताऊंगा कि कौन से लोग आ सकते हैं, कैसे आ सकते हैं। जैसा कि आप लोग न्यूज़ सुन रहे होंगे, देख रहे होंगे, लेकिन अभी तक आपको क्लियर नहीं हुआ है। बेसिकली मुझे ये वीडियो बनाने में डर लग रहा है, थोड़ी सी कोई गलती हो जाए तो माफ कर देना, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं, सबसे पहले मैं बता दूं कि इसमें कौन से लोग आ सकते हैं। जैसा कि आप सबको मालूम है कि saudi arab ने ट्रैवल बैन किया हुआ था और इस इन्होंने नियम कानून बनाए कि जो लोग अभी जाएंगे या आएंगे, किसी भी करके आएंगे, तो ये बोलते कोरोना वायरस का जो एहतियात बरतना है, कोविड नाइन्टीन का जो भी तवक्कलना ऐप है या जो भी इनके ऐप्स है, बोलते हैं ना हिफाजती इकदामात के साथ क्वारंटाइन करना है, जो भी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ आपको फॉलो करनी पड़ेगी। मगर सबसे पहले मैं आपके साथ स्क्रीनशॉट शेयर करना चाहता हूं। यहाँ पे saudi arab की जो भी गवर्नमेंट की ट्विटर हैंडल है, आप जाके चेक कर सकते हो। मेरा ट्विटर हैंडल वहां पे मैंने पूरा शेयर किया हुआ है। ये स्क्रीनशॉट आप देख रहे हैं, ये ट्विटर हैंडल हरमैन का है, ठीक है, saudi arab हरमैन मतलब कि मक्का की सारी अपडेट्स यहाँ पे आती है। तो इन्होंने बहुत ही अच्छे से लिख करके पोस्ट किया है, जो कि तफसील में थोड़ा सा कम आता है। स्क्रीनशॉट आप देख सकते हैं, यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि saudi arab ने अलाउ किया है, उमराह भी आजकल में कुछ दिन में अलाउ हो जाएगा, उमराह भी अलाउ हो जाएगा, लेकिन डेट अभी फिक्स नहीं है। मगर इन्होंने बिगनिंग किया है कि 15 सितंबर से दो सिस्टम में फ्लाइट खोली जाएंगी, इंटरनेशनल फ्लाइट्स, आपको लैंड खोले जाएंगे, एयरपोर्ट वगैरह वगैरह जो भी है इनका सब कुछ खोल दिया जाएगा, लेकिन कुछ सिस्टम के हिसाब से खोला जाएगा अभी फिलहाल। लेकिन इसमें कौन कौन से लोग आ सकेंगे, तो ये मंगलवार 15 सितंबर से खुल जाएगा, लेकिन इसमें आने के लिए आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। यहाँ तो यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि 15, देखो, starting from the day after tomorrow on September 15, मतलब कि ये आज 13 तारीख है, 13 सितंबर है, ठीक है, आफ्टर टुमारो मतलब 15 सितंबर से allowing entry to non Saudis who have visas, exit and return visa, work visa, इकामा वाले, विजिट वीजा वाले आ सकते हैं 15 सितंबर से। exit रेंट्री जो छुट्टी पे गए हैं, वर्क वीजा जिनके पास वर्क वीजा है, इकामा जिनके पास ऑलरेडी है जो भी है, और विजिट वीजा वाले भी 15 सितंबर से आ सकते हैं। लेकिन कैसे, इन्होंने लिखा है इंग्लिश में, यहाँ पे लिखा हुआ है कि saudi arab आपको आने के लिए, जैसा कि दुबई वालों ने सिस्टम किया वैसे इन्होंने भी सिस्टम किया कि 48 आवर्स का आपको वैलिड सर्टिफिकेट चाहिए, कोरोना वायरस का निगेटिव रिपोर्ट होना चाहिए आपके पास में, 48 मतलब 48 घंटे उसकी वैलिडिटी होनी चाहिए कि आप कोरोना वायरस से निगेटिव है तो ही आप इंटर करेंगे saudi arab में, वरना आप इंटर नहीं कर सकते। Exit return visa, work visa, इकामा वीजा और विजिट वीजा, इन लोगों के लिए 48 आवर वाला 48 घंटे का कोरोना वायरस का रिपोर्ट साथ में लाना होगा। अगर आप 15 सितंबर के बाद आना चाहते हो किसी भी देश से, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, कोई भी कंट्री हो, कोई भी कंट्री से आप आ सकते हैं, लेकिन आपको कोरोना वायरस का रिपोर्ट लेकर के आना होगा। समझ गए आप मेरी बात? मगर पूरी तरीके से इंटरनेशनल फ्लाइट खुलेगा कब? ये खुलेगा 1 जनवरी 2021 को, मगर इसका अपडेट एक महीने पहले दिया जाएगा, 30 दिन पहले बताया जाएगा कि ये पूरी तरीके से खुलेगा या नहीं खुलेगा। लैंड, जमीनी रास्ता, एयरपोर्ट का रास्ता, जहाज का रास्ता, रोड का रास्ता, पूरा सब कुछ खोल दिया जाएगा। 1 जनवरी को यहाँ पर टाइम दिया गया है, मगर 30 दिन पहले ही इसके बारे में बता दिया जाएगा 2021 में ये खुलेगा या नहीं खुलेगा, ये उससे पहले खुल जाएगा या उसके बाद खुलेगा। इसके बाद आपको दूसरा पेज आप स्क्रीन पर देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है beginning tomorrow Tuesday to allow entry and exit from the kingdom of Gulf Cooperation Council countries. मतलब कि जीसीसी कंट्री जितने भी है, जैसे मान लो कि यहाँ से दुबई, दुबई से यहाँ आना है या बहरीन जाना है, कहीं से भी जाना है तो फ्लाइटें ऑपरेट होगी अब, ठीक है, कल से होना शुरू हो जाएगा। लेकिन इसमें भी हिफाजती इकदामात है भाई, पूरा कोरोना वायरस से पूरा हिफाजत करना होगा, ठीक है। यहाँ पर फुल्ली लिखा हुआ है the complete lifting of restriction of the travel from the kingdom and entry to it and the opening of all port shall start from January 1 2021, ठीक है। The deadline, ये लिफ्टिंग वाला जो डेडलाइन वाला है देख रहे हैं, इसमें लिखा हुआ ना 30 दिन पहले बताया जाएगा। यहाँ पे हेल्थ का सिस्टम क्या है नहीं है, यहाँ के जो स्वास्थ्य मंत्री है वो बताएंगे। दूसरी बात, उमरा भी खुलेगा लेकिन इसका डेट अभी बताया नहीं गया, इस पे बातचीत काम वगैरह चल रहा है, इंशाल्लाह उमरा भी खुलेगा। कोरोना वायरस का पूरा सिस्टम अपडेट होने के बाद लगभग लगभग देखा जाए तो यहाँ पर सब चीजें खुल जाएंगी। अब आपके अंदर में हेजिटेशन अभी भी यही होगा कि जावेद भाई न्यू वीजा वाले आ सकेंगे, यहाँ पर न्यू वीजा का नहीं लिखा हुआ अभी तो फिलहाल भाई, यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है न्यू वीजा का, लेकिन वर्क लिखा हुआ है, ठीक है, वर्क लिखा हुआ है तो वर्क वीजा तो न्यू वीजा हो गया। देखना ये रहेगा कि अभी इसके बाद कौन सा अनाउंसमेंट आता है तो फिर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। यहाँ पर न्यू नहीं लिखा हुआ, लेकिन वीजाज, वीजाज मतलब कि जितने सारे तरीके के जो वीजाज है वो आ सकते हैं 48 आवर कोरोना वायरस का रिपोर्ट लेकर के। I hope कि अभी आपको समझ में आ गया होगा वीडियो में पूरी अच्छी तरीके से, तसल्ली से, पूरी तरीके से saudi arab में फ्लाइट 1 जनवरी 2021 से खुलेगा, इसका अनाउंसमेंट 30 दिन पहले होगा। अभी आपको पूरा समझ में आ गया या नहीं आया तो वीडियो को रिपीट करके पढ़ लेना।
फिर से सुन लेना अच्छे से और ये वीडियो आप अपने दोस्तों को शेयर कर दो, खास करके अपने दोस्तों को। अभी आप एक बात ध्यान रखना, मैं इंडिया वालों की बात कर रहा हूं, मैं और किसी की तो बात करूंगा नहीं। जैसा कि आपको पता है कि इंडिया में अभी भी इंटरनेशनल फ्लाइट 30 सितंबर तक बैन है, मगर ये अपडेट आने के बाद हो सकता है अपने इंडियन गवर्नमेंट इसको चेंजेस कर दे कि जैसा एयर बबल्स के थ्रू दुबई गए लोग, दुबई से आए लोग, बहरीन जा रहे लोग, बहरीन से आ रहे लोग, ठीक है, कतर वाले, ओमान वाले, जो भी है सब लोग देख रहे हो, इन लोगों ने ओपन किया तो एयर बबल्स के थ्रू लोग आ रहे हैं और जा रहे हैं। तो ऐसा ही अब इंशाअल्लाह इन यहाँ भी होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, हंड्रेड परसेंट होगा भाई, इसमें कोई भी शक नहीं है इसमें। तो मैं आप लोगों से बस यही बोलूंगा कि आप लोग जो है अब अपनी अपनी तैयारी कर लीजिए, ठीक है। बशर्ते यहाँ पर मैं फिर से बोल रहा हूँ कि यहाँ पर न्यू वीजा का नहीं बताया गया है, लेकिन वीजाज है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये कम से कम एक अनाउंसमेंट तो आया कि फ्लाइट खुली है, अल्हम्दुलिल्लाह। अब यहाँ पर देखना ये रहेगा कि कौन लोग कितने जल्दी जल्दी आते हैं वापिस। अब भाई आ जाओ अपने अपने काम पर, इंशाअल्लाह आप लोग आ जाएंगे। क्योंकि ये जो अपडेट दूसरी बार अपडेट आया, पहला जो अपडेट आया, अनाउंसमेंट किया गया, ऐलान किया गया, उसमें ठीक से समझ में नहीं आता यार, जल्दी जल्दी में समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो ये इन्होंने पूरा एकदम क्लियर करके लिख दिया है, आप जाके चेक कर सकते हैं। ये जो मैं बताया हूँ पूरी बात वीडियो में, आप जाके ट्विटर हैंडल चेक कर सकते हैं, जावेद वर्ल्ड सेवन। मेरे चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा, वीडियो लाइक कीजिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा। मैंने आपके साथ में कैसी इंफॉर्मेशन शेयर की, बहुत खुशी हो रहा है, बहुत खुश हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खुशी। छह महीने साढ़े छह महीने के बाद ये खुल रहा है यहाँ का सिस्टम अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग अपने अपने काम पे वापस आ जाएंगे भाई इंशाअल्लाह, हम आपसे जरूर मिलेंगे, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।